नमस्कार दोस्तों, मैं विश्वेंद्र आप सबका ज्ञान संगम क्लासेस पर स्वागत करता हूं। अभी हम जनरल Science को कवर कर रहे हैं और जनरल Science में फिजिक्स को कवर कर रहे हैं। लास्ट लेक्चर में मैंने लाइट को कवर कर दिया था, जो करीबन करीबन 45 मिनट का लेक्चर था। इस लेक्चर में हम Sound को कवर करेंगे, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चाहे कोई भी एग्जाम हो, चाहे स्टेट सिविल सर्विस का एग्जाम हो या SSC का एग्जाम हो या एनडीए का एग्जाम हो, या ये जो हरियाणा के gram sachiv के एग्जाम रहते हैं या एसआई के कांस्टेबल के, या कोई टीजीटी पीजीटी का एग्जाम हो, ठीक है, इन सब के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और अमूमन जो Science के बच्चे नहीं रहते हैं उनकी Science बहुत वीक रहती है, बट जो एग्जाम में Science आती है वो एकदम फैक्चुअल आती है, कोई न्यूमेरिकल नहीं आता है। तो इसलिए आप लोग Science कर लेंगे तो आपके मार्क्स पक्के हो जाएंगे और आपकी सिलेक्शन की गारंटी भी पक्की हो जाएगी। चलिए अब हम शुरू करते हैं। अब आपने, जैसे मैं बोल रहा हूं, ठीक है, आप मुझे सुन पा रहे हैं या आपको कोई और बुलाता है या आप किसी को बोलते हैं, ठीक है, तो सामने वाला सुन पाता है, ठीक है। सुनना मतलब क्या होता है सुनना? जिस तरह लाइट एक एनर्जी थी, उसी तरह ये Sound भी है ना, एक एनर्जी है जिसके द्वारा हम सुन पाते हैं, लाइट के द्वारा हम देख पाते हैं। फिर अब बात आता है कि Sound प्रोड्यूस कैसे होती है, ठीक है। Sound प्रोड्यूस होती है जो वाइब्रेशन जिन ऑब्जेक्ट से होती है, जैसे मैं बोलता हूँ, ठीक है, तो मेरे होठों के इर्द गिर्द जो हवा के एटम्स हैं, जो पार्टिकल हैं, मेरे बोलने की वजह से एनर्जी जो निकल रही है वो वाइब्रेट होते हैं, ठीक है, उन वाइब्रेशन से वो Sound प्रोड्यूस होती है और आप तक पहुंचती है। आगे हम देखेंगे कि कैसे पहुंचती है, ठीक है। अब किस फॉर्म में पहुंचती है, ठीक है, लाइट भी एक वेव थी, लाइट को कोई मीडियम नहीं चाहिए था ट्रेवल करने के लिए। उसका एग्जाम्पल क्या है, सन से अर्थ पर सनलाइट का आ जाना, बीच में कोई हवा नहीं है, कोई एटमॉस्फेयर नहीं है, ठीक है, वैक्यूम है पूरी तरह से, निर्वात जिसे बोलते हैं, ठीक है। तो उससे पता चलता है कि लाइट को कोई भी मीडियम नहीं चाहिए ट्रेवल करने के, ठीक है। तो लाइट एक वेव की फॉर्म में होती है, एक पार्टिकल की फॉर्म में होती है, ठीक है। तो जो Sound है वो भी वेव की फॉर्म में ही ट्रेवल करती है और इसको मीडियम चाहिए होता है ट्रेवल करने के लिए, ठीक है, इसलिए इसे मैकेनिकल वेव कहा जाता है। अगर कोई ऐसा कमरा हो जहां हवा नहीं हो, जहां निर्वात हो, ठीक है, एकदम वैक्यूम हो, तो अगर वहां आप बोलेंगे तो आपकी आवाज दूसरे तक नहीं जाएगी। क्यों नहीं जाएगी? क्योंकि Sound को ट्रेवल करने के लिए कोई ना कोई मीडियम की जरूरत होती है, ठीक है। अब यहाँ एक वर्ड आया है वेव, ठीक है, वेव को हम डिटेल से पढ़ेंगे, वेव के बारे में काफी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वेव क्या होता है? वेव ना एक वाइब्रेटरी डिस्टरबेंस है। वाइब्रेटरी कैसे? जैसे लैब में ना एक ये एक्सपेरिमेंट होता है, वैसे जो नॉन Science स्टूडेंट है उनके लिए खासकर बता रहा हूँ, इसे फोक बोलते हैं, और एक ऐसा रबड़ का ब्लैक ब्लैक एक स्लैब टाइप होती है, ठीक है। इस फोक को इस पे मारा जाता है और ये साउंड प्रोड्यूस करता है, वाइब्रेट होता है, ठीक है, वो वाइब्रेटरी डिस्टरबेंस है। तो ये क्या करती है वेव, जैसे यहाँ इस पार्टिकल में एनर्जी है, इससे ट्रांसफर कर देगी, इसको इसके ट्रांसफर कर देगी, इसको, तो वेव क्या है, एनर्जी को ना ट्रांसफर करती रहती है। बट इसमें एक्चुअल में देखो इनका कोई कॉन्टेक्ट नहीं है ना, ये अपनी पोजीशन से कि ये वाला पार्टिकल इसके पास गया, ये वाले फिर दोनों इकट्ठे होकर इस तीसरे के पास गए, तीसरे वाला तीनों इकट्ठे होकर चौथे के पास गए, ऐसे नहीं हो रहा है, ठीक है। जैसे आपने सी वेव देखे होंगे, अगर आप समुद्र के बीच पे गए होगे या पानी में जैसे आपने पत्थर मारा होगा, ये रिपलिंग इफेक्ट बोला जाता है, ये बाहर की तरफ ऐसे निकलती है, ठीक है, ये एनर्जी होती है वेव की फॉर्म में जो ट्रेवल कर रही होती है, ठीक है। पत्थर यहाँ मारा गया था, यहाँ से वेव बनी, ठीक है, तो चलती है, मतलब आपस में कोई फिजिकल कांटेक्ट नहीं है, बट फिर भी एनर्जी ट्रांसफर हो रही है और वाइब्रेशन होती जा रही है, ठीक है। सी वेव में भी ऐसे ही होता है, ये ऐसे ऐसे घूमती रहती है, घूमती रहती है, आगे ट्रांसफर करती रहती है, करती रहती है, ठीक है। तो अब आप वेव का समझ गए होंगे, मैंने थोड़ा डिटेल में बताया है, ठीक है। आगे चलते हैं, अब हम देख लेते हैं कि वेव कितने टाइप की होती है। वेव ना दो टाइप की होती है, लॉन्गिट्यूडनल वेव, ट्रांसवर्स वेव। एक मैं अलग से बता रहा हूँ, जैसे ये धरती है, ये क्या होता है, ये लैटिट्यूड होता है, ठीक है, और ये जो ऊपर से नीचे वाले होते हैं ये लॉन्गिट्यूड होता है, ठीक है, वहीं से लॉन्गिट्यूडनल वेव और ट्रांसवर्स वेव। तो लॉन्गिट्यूडनल वेव कौन सी होती है, जैसे मान लो ये ऐसे है, ठीक है, लॉन्गिट्यूडनल वेव में पार्टिकल इधर गया, इधर, फिर इधर, ऐसे ऐसे। मैं आपको आगे ना वीडियो भी एक दिखाऊंगा जिसमें आपको और भी क्लियर हो जाएगा, मतलब कंप्रेस हो जाएगा फिर खुल जाएगा, कंप्रेस हो जाएगा खुल जाएगा। जैसे स्प्रिंग एक बार आपने प्रेस कर दिया, ठीक है, जैसे ये स्प्रिंग है, नॉर्मल है, आपने प्रेस कर दिया तो ये इतना हो गया, फिर ये खुल गया तो बड़ा हो गया, ठीक है, कंप्रेशन, ठीक है। तो ये बैक एंड फोर्थ अपनी पोजीशन पे करते रहते हैं, यहीं पे जैसे ऐसे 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 ऐसे, ठीक है, जिस डायरेक्शन में वेव जा रही है प्रोपेगेशन। मैं इसको वीडियो दिखाऊंगा आपको और भी क्लियर हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, अभी देखो लॉन्गिट्यूडनल वेव और ट्रांसवर्स वेव। लॉन्गिट्यूडनल में आप समझ गए बैक एंड फोर्थ, आगे पीछे, इसमें अप एंड डाउन, ऊपर नीचे, ऊपर वेव ऐसे जा रही है, ठीक है, ये डायरेक्शन ऑफ वेव हो गई, ये पार्टिकल के वाइब्रेशन करने की डायरेक्शन हो गई, ऊपर नीचे, ठीक है, ऐसे पार्टिकल करते रहेंगे, ठीक है। लॉन्गिट्यूडनल वेव को मीडियम चाहिए ट्रेवल करने के लिए, इसका एग्जांपल कौन सा हो गया, साउंड हो गया। इसको ट्रांसवर्स वेव को मीडियम नहीं चाहिए, कौन सा हो गया इसका एग्जांपल, लाइट हो गया, ठीक है, और इसका एग्जांपल हो गया साउंड वेव। और जो लॉन्गिट्यूडनल वेव है उसे सॉलिड में भी, लिक्विड में भी, तरल में भी, गैस में भी और ठोस में भी प्रोड्यूस किया जा सकता है। इसे सॉलिड और लिक्विड में ही प्रोड्यूस किया जा सकता है, ठीक है। लाइट वेव होगी, रिपल्स ऑन वाटर होगी, ठीक है। जो अर्थक्वेक में एक ना पी टाइप वेव निकलती है और एक S type wave, primary wave और सेकेंडरी वेव। जो प्राइमरी वेव होती है ना वो लॉन्गिट्यूडनल वेव होती है, ठीक है, ये आपको याद रखना। आपने ताड़ी बजाई जैसे, ठीक है, वो लॉन्गिट्यूडनल है। स्प्रिंग हो गया, वो लॉन्गिट्यूडनल है, ठीक है। रस्सी आपने हिलाई, वो ट्रांसवर्स वेव है, ठीक है। सेकेंडरी वेव अर्थक्वेक की ट्रांसवर्स वेव है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ठीक है, वेव में एक इलेक्ट्रिक फंक्शन होता है, एक मैग्नेटिक फंक्शन होता है, ठीक है। ये बड़ा डिटेल का कंसेप्ट हो जाएगा, हम उसमें नहीं जाएंगे, बस आप ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव किस टाइप की वेव होती है, ट्रांसवर्स वेव, ठीक है। आगे चलते हैं। ये देखिए, ये कौन सी है, ऊपर वाली जो है लॉन्गिट्यूडनल वेव है। आपको कुछ भी ना समझ में आए ना, आप कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके पूछ लेना, ठीक है। ये ट्रांसवर्स वेव है। अब ये देखिए, वेव ऐसे चल रही है इस डायरेक्शन में, ठीक है, और ये भी वेव इस डायरेक्शन में चल रही है। अब ये ऊपर नीचे हुआ, एक बार ऊपर गया फिर नीचे गया, ठीक है, ये नीचे की तरफ, ये जो एरो है ऊपर की तरफ, ठीक है, ये फिर ऊपर गया, फिर पार्टिकल नीचे गया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे गया, और ये जो है ये नॉर्मल पोजीशन है जिसे हम इक्विलिब्रियम पोजीशन कहते हैं, ओरिजिनल पोजीशन, ठीक है। तो ये है ट्रांसवर्स वेव। अब देखिए ये इसमें क्या हो रहा है, ऐसे ऐसे हो रहे हैं, ठीक है, इधर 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 इधर। तो जहां ये देखो नॉर्मल से कम रह गया उसे कंप्रेशन, नॉर्मल पोजीशन से ज्यादा खुल गया उसे बोलते हैं रेयरफैक्शन, ठीक है। अब आपसे पूछ सकता है कंप्रेशन और रेयरफैक्शन कौन से टाइप ऑफ वेव में बनते हैं, लॉन्गिट्यूडनल वेव में। आपसे पूछे क्रस्ट और ट्रफ कौन से में बनते हैं, ट्रांसवर्स में। क्रस्ट कौन सा, ऊपर वाला, ठीक है, और ये ट्रफ खाई टाइप, ठीक है। आगे मैं आपको वेवलेंथ क्या होती है, एम्पलीट्यूड क्या होता है, ये सारा डिटेल में बताऊंगा। अब आगे चलते हैं। अब आप ये देखिए, ये लॉन्गिट्यूडनल वेव है, ठीक है, ये देखो, ये देखो, ये कंप्रेशन हो रहा है, ठीक है, ये फिर आगे खुल रही है, ये देखो, ये रेयरफैक्शन हो रहा है, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे। अब देखो ट्रांसवर्स वेव, ट्रांसवर्स वेव क्या है, ये ऊपर नीचे हो रही है, ठीक है, ठीक है, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे, ठीक है। और वेव किस डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही है, इस डायरेक्शन में, ठीक है। अब आप बिल्कुल इस वीडियो से समझ गए होंगे। आगे चलते हैं। अब साउंड वेव की करेक्टरिस्टिक्स अगर हमें समझना है साउंड वेव में क्या क्या होता है, तो इसकी बेसिकली पांच होती हैं करेक्टर। वेवलेंथ, तरंग दैर्ध्य जिसे बोला जाता है, एम्पलीट्यूड, टाइम पीरियड, फ्रीक्वेंसी और वेलोसिटी, ठीक है। फ्रीक्वेंसी आपने रेडियो में सुनी होगी कि भैया कि आकाशवाणी रोहतक, आकाशवाणी दिल्ली, आकाशवाणी कश्मीर, इस फ्रीक्वेंसी पे लगते हैं, ठीक है। एम डब्ल्यू बैंड होता है, एच डब्ल्यू बैंड होता है, एफ एम बैंड होता है, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन, ठीक है। मीडियम वेव, शॉर्ट वेव, ठीक है। तो आपने फ्रीक्वेंसी वहां सुनी होगी, या कुछ आपने ब्लूटूथ स्पीकर लिया होगा उसकी फ्रीक्वेंसी सिक्सटी हर्ट्ज है या ट्वेंटी हर्ट्ज है, ये सब आता होगा, ठीक है। तो आज आपका ये कंसेप्ट भी क्लियर हो जाएगा। आगे चलते हैं।
वेवलेंथ क्या होती है, देखो एक ये नॉर्मल पोजीशन थी, ठीक है, ये ट्रांसवर्स वेव है, ये ऊपर गई, क्रस्ट बन गया, ये फिर नीचे आई, ट्रफ बन गया, ठीक है, यहाँ लिख देता हूँ ट्रफ, ये हो गया क्रस्ट, ठीक है। तो यहाँ से चली, ये यहाँ गई, यहाँ गई, ठीक है। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद फिर यही बनेगा ऐसे। तो ये एक साइकिल यहाँ तक पूरी हो गई। मैं यहाँ पॉइंट ए, बी, ये पॉइंट सी, ये पॉइंट डी, ये पॉइंट ई। तो वेव जो चली पॉइंट ए, बी, सी, डी और ई, इसकी एक साइकिल कंप्लीट हो गई, ठीक है। उसके बाद इसने फिर अपने आप को उसी साइकिल में रिपीट किया। जो एक साइकिल का डिस्टेंस है या जो लेंथ है वन कंप्लीट वेव की, उसको हम वेवलेंथ बोलते हैं, ठीक है। इसको रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है, ग्रीक लेटर होता है लैम्डा, ठीक है, उससे रिप्रेजेंट किया जाता है। और इसकी SI unit very very important है, मीटर होती है, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे ए बी सी डी की जो लेंथ है ये वाली, ठीक है, इसे हम वेवलेंथ बोलते हैं। आगे चलते हैं, आगे आता है एम्पलीट्यूड, ठीक है। अब ये ट्रांसवर्स वेव है, ठीक है, ये ट्रफ बन गया, ये क्रस्ट बन गया, ठीक है। अब ये नॉर्मल पोजीशन थी, ठीक है। अब नॉर्मल पोजीशन से जितना ये ऊपर की तरफ डिस्टेंस है या नीचे की तरफ डिस्टेंस है उसे हम एम्पलीट्यूड बोलते हैं। ये देखो, ये कम एम्पलीट्यूड है, ये ज्यादा एम्पलीट्यूड है, ठीक है। ये इधर वाला भी सेम एम्पलीट्यूड, ये भी सेम एम्पलीट्यूड, ठीक है। ये क्या बताता है, इससे हमें पता चलता है कि इस वेव का जो साइज कितना है। जैसे अब एम्पलीट्यूड ये मान लीजिए नॉर्मल पोजीशन है, ये बहुत बड़ा एम्पलीट्यूड हो गया, ठीक है। ये नॉर्मल पोजीशन, ये छोटा एम्पलीट्यूड हो गया। इससे क्या पता चल रहा है कि हमारी वेव जो है, जो वाइब्रेशन से प्रोड्यूस हो रही है, उसका साइज कितना है, ठीक है। इसकी भी एसआई यूनिट मीटर होती है, ठीक है। ये आपको अब याद रखना। आगे चलते हैं, आगे आता है टाइम पीरियड। टाइम पीरियड क्या होता है, अभी हमने वेवलेंथ में देखा था, क्या देखा था कि यहाँ से वेव चली पॉइंट ए से, ठीक है, ये ऐसे गई, ये बी पॉइंट हो गया और ये सी पॉइंट हो गया, ठीक है। ये एक साइकिल वेव की हो गई, ठीक है। एक साइकिल का जो डिस्टेंस है उसे हम क्या बोलते हैं, लैम्डा वेवलेंथ। अब टाइम पीरियड क्या होता है कि एक साइकिल को कवर करने में किसी वेव ने कितना टाइम लिया उसे हम टाइम पीरियड बोलते हैं, ठीक है। इसकी एसआई यूनिट होती है सेकंड, ठीक है। तो ये देखिए एक साइकिल ये टाइम पीरियड हो गया, यहाँ से लेके ये टाइम पीरियड हो गया, ठीक है। आगे इसको अगर हम ऐसे मिला देंगे तो ये टाइम पीरियड हो जाएगा, ठीक है। इसे टाइम पीरियड बोलते हैं। आगे चलते हैं, फ्रीक्वेंसी क्या होती है।
फ्रीक्वेंसी होती है कि एक सेकंड में कितनी वेव प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है, number of vibration per second, ठीक है। तो इसकी SI unit hertz, very very important है, ये साइंटिस्ट होते थे, उनके नाम पर ही इसकी एसआई यूनिट दी गई है, ठीक है। अब ये देखो, जितनी क्लोज क्लोज रहेगी वेव, इसका मतलब क्या है कि बहुत ज्यादा वेव प्रोड्यूस हो रही है एक सेकंड में, ठीक है। तो हाई फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी हाई है और वेवलेंथ देखो आप इनके बीच की कम है, ठीक है। ये देखो, ये लेट प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी क्या है, लो है और वेवलेंथ बड़ी है। तो इससे क्या पता चलता है कि जो फ्रीक्वेंसी है और जो वेवलेंथ है वो एक दूसरे के लिए इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। आगे मैं फॉर्मूला से भी समझा दूंगा, ठीक है। फ्रीक्वेंसी को आप न्यू, जो ये ग्रीक लेटर है, is inversely proportional to one by lambda, ठीक है। ये इनवर्सली प्रोपोर्शन का होता है। अगर कोई क्वांटिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो, मान लो A is directly proportional to B, ये ऐसे लिखा जाएगा, इनवर्सली प्रोपोर्शन ऐसे लिखा जाएगा। फ्रीक्वेंसी ज्यादा तो वेवलेंथ कम, फ्रीक्वेंसी कम तो वेवलेंथ ज्यादा, ठीक है। ये कंसेप्ट आपको याद रखना। आगे चलते हैं। वेलोसिटी, वेलोसिटी एक तरह से मतलब स्पीड होती है बट डायरेक्शन के साथ, एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है, सदिश है। तो वेव ने एक सेकंड में कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया उसे हम वेलोसिटी बोलते हैं। इसकी एसआई यूनिट क्या है, मीटर पर सेकंड, ठीक है। वेलोसिटी का फॉर्मूला है velocity v is equal to frequency nu, ठीक है, ऐसे कर लीजिए, इनटू वेवलेंथ लैम्डा, ठीक है। ये आपको याद रखनी है, ये वेव इक्वेशन है, ये डायरेक्टली पूछी जाएगी। मैं आगे ना आपको साउंड के, लाइट के, जो भी अभी तक प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं एमसीक्यू, उनको भी करवा दूंगा जो इस कंसेप्ट पे आए हैं, ठीक है। फिर भी आपको कोई दिक्कत आ रही हो तो मुझे triple nine two zero one seven one seven zero पर आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, ठीक है। तो उसमें आपका कोई भी डाउट रहेगा मैं उसे क्लियर कर दूंगा, ठीक है। आगे चलते हैं। अब speed of sound, speed of sound की ना कुछ तीन करेक्टरिस्टिक हैं। तीन करेक्टरिस्टिक क्या है, जिस मीडियम से साउंड ट्रेवल कर रही है उस साउंड की स्पीड उस मीडियम पर डिपेंड करती है कि वो मटेरियल कैसा है, ठीक है, सॉलिड है या लिक्विड है, गैस है। सॉलिड में ज्यादा रहेगी, उसके बाद लिक्विड में रहेगी, गैस में सबसे कम रहेगी। टेम्परेचर पे भी ये बहुत ज्यादा डिपेंड करती है। गर्मियों में, ठीक है, तेज टेम्परेचर रहता है, टेम्परेचर जब जब बढ़ेगा स्पीड इसकी बढ़ती है, तो गर्मियों में आवाज जो है ना तेजी से ट्रेवल करती है, ठीक है। ह्यूमिडिटी पे भी ये डिपेंड करती है, ह्यूमिडिटी जैसे जैसे बढ़ेगी तो स्पीड साउंड की बढ़ती है। ये तीनों बातें आपको याद रखनी है। बारिश के मौसम में साउंड जो है बहुत तेजी से ट्रेवल करती है, ठीक है।
आपसे पूछ लिया जाए एग्जाम में, डायरेक्टली पूछ लिया जाएगा कि साउंड की स्पीड कितनी होती है, 344 मीटर पर सेकंड, और लाइट की होती है 3 इंटू टेन रेज पावर एट। इसलिए जब थंडर बोल्ट होता है या कहीं बिजली गिरती है तो हमें लाइट पहले, बिजली चमकती हुई पहले दिखाई देती है, साउंड उसकी बाद में आती है, क्योंकि साउंड की स्पीड लाइट की स्पीड से काफी कम है, ठीक है। सुपरसोनिक क्या होता है? सुपरसोनिक वो होता है जैसे आपने जहाज देखेंगे बहुत तेजी से गुजरते हैं और बहुत ज्यादा शोर करते हैं, तो सुपरसोनिक वो होते हैं जिनकी स्पीड ऑफ साउंड जो है ना उससे ज्यादा स्पीड रहे, उनको हम सुपरसोनिक बोलते हैं, ठीक है। ये मैक नंबर से मेजर होता है, जैसे आपकी ब्रह्मोस मिसाइल है, ठीक है, सुपरसोनिक मिसाइल है। शॉकवेव प्रोड्यूस की जाती है कि बहुत ज्यादा कोई एयरप्लेन है उसकी स्पीड जो सुपरसोनिक है तो वो बहुत ज्यादा जो साउंड वेव होंगी ना उसकी बहुत ज्यादा लाउड होगी, बहुत ज्यादा। आप देखते हो जब आपको कभी आपके घर के ऊपर से शहर से कुछ सुपरसोनिक जहाज जा रहे हो, ठीक है, जैसे मिग जा रहा हो या सुखोई जा रहा हो, राफेल जा रहा हो, तो ये बहुत ज्यादा मतलब लाउड साउंड वेव प्रोड्यूस करते हैं, आपके कानों को वो सहन नहीं होती है, ठीक है। आगे हम देखेंगे कौन सी आवाज हमें सहन होती है और क्या रहता है, आगे चलते हैं। अब मेन आती है लाउडनेस। अभी लाउडनेस की बात आई थी, लाउडनेस किस पे डिपेंड करती है? देखो ये नॉर्मल पोजीशन थी, ठीक है, अब इसमें एम्पलीट्यूड छोटा है, ये देखो ये नॉर्मल पोजीशन थी, इसका एम्पलीट्यूड ज्यादा है। जिस वेव का, जिस साउंड वेव का एम्पलीट्यूड ज्यादा होगा उसकी लाउडनेस उतनी ही ज्यादा होगी, क्योंकि इसमें एनर्जी ज्यादा। तो लाउडनेस किस पे डिपेंड करता है? एनर्जी ऑफ साउंड वेव और एम्पलीट्यूड ऑफ साउंड वेव। आप ये आपसे डायरेक्टली पूछा जाएगा, ठीक है, साउंड वेव। अब ये किसमें नापा जाता है? डेसिबल में नापा जाता है। अगर 80 डेसिबल से ऊंची है आवाज तो नॉइस क्या होती है? नॉइस होती है चर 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 चर, जिसे आप देसी भाषा में बोलते हैं। इसका मतलब होता है कि irregular pattern of sound wave है, ठीक है। ये फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड नहीं करती है लाउडनेस। फ्रीक्वेंसी पे क्या डिपेंड करेगा? पिच, जिसे हम आगे चलकर डिटेल में जानेंगे, ठीक है। ये एनर्जी पे डिपेंड करती है और एम्पलीट्यूड पर डिपेंड करती है, और ये इसे एक्सप्रेस किया जाता है डेसिबल में, ठीक है। लाउडनेस अब आप समझ गए, आगे चलते हैं। आगे आएगी पिच, ठीक है। ये देखिए ये क्या है? बड़ी वेवलेंथ है, ठीक है, बड़ी वेवलेंथ है तो मतलब लो फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। ये क्या है? छोटी वेवलेंथ है तो हाई फ्रीक्वेंसी है। हाई फ्रीक्वेंसी का मतलब हाई पिच है, लो फ्रीक्वेंसी का मतलब लो पिच है। अब आप समझ गए होंगे पिच, पिच किस पे डिपेंड करिए? फ्रीक्वेंसी। वो पिच ही है जिसकी वजह से हम मैन और वुमेन की वॉइस में डिफ्रेंशिएट कर पाते हैं। अब आपके लिए क्वेश्चन ये है, मैंने आंसर दिया ही हुआ है कि जो वुमेन की आवाज होती है ना उसमें हायर पिच रहती है, ठीक है। हायर पिच का मतलब हाई फ्रीक्वेंसी रहती है, ठीक है, और लो वेवलेंथ रहती है, ठीक है। वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या था? न्यू इंटू लैम्डा, ठीक है। इसे ही वेव इक्वेशन बोला जाता है। और टाइम पीरियड का होता है वन बाय फ्रीक्वेंसी, ठीक है, ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। और दूसरा फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ भी इनवर्सली प्रोपोर्शनल रहते हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ठीक है।
अब अगर किसी की लोअर पिच है तो मतलब लो फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। अगर हाई पिच है तो हाई फ्रीक्वेंसी। जो बर्ड होते हैं वो हाई फ्रीक्वेंसी की साउंड को प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। और जो ये शेर दहाड़ता है वो लो पिच साउंड रहती है। लो पिच साउंड का मतलब लो फ्रीक्वेंसी हाई वेवलेंथ। आगे चलते हैं। अब ये देखिए, जैसे जैसे एम्पलीट्यूड बढ़ा वेव का लाउडनेस इंक्रीज, जैसे जैसे एम्पलीट्यूड घटा लाउडनेस डिक्रीज, जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ी पिच बढ़ी साउंड की, जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी कम हुई पिच कम हुई, ठीक है। तो अब ये देखो, लाउडनेस जब ज्यादा है तो आपकी एम्पलीट्यूड ज्यादा है, ठीक है, और यहाँ ये एम्पलीट्यूड कम है, ठीक है। अब आप एक और रिलेशन समझ गए होंगे। आगे चलते हैं। जिस तरह लाइट का रिफ्लेक्शन हो रहा था, ये इंसिडेंट रे, ये रिफ्लेक्टेड रे, ठीक है, और ये नॉर्मल, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, ठीक है, और ये सिंपल प्लेन में। उसी तरह ना साउंड का भी रिफ्लेक्शन होता है। आप सिनेमा हॉल में गए हो या किसी ऐसे कमरे में गए हो जहां आपने बोला और बार बार फिर वही आवाज सुनाई देती है, वो रिफ्लेक्शन की वजह से होती है, ठीक है। तो अब जैसे क्या हुआ, जैसे ये मान लीजिए ये छत है, आप यहाँ खड़े हो, यहाँ टकराई आवाज और ये वापिस आ रही है, ठीक है। तो ये कहाँ कहाँ मेगाफोन आपने देखे होंगे, ये बल्ब हॉर्न क्या होता है, जैसे ये गाड़ी पे ये पौ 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 भोंपू टाइप, ठीक है, इनमें लाउडनेस ज्यादा रहती है और एक ही डायरेक्शन में साउंड जाए, इस तरह ये डिजाइन किए जाते हैं। डॉक्टर जो आपकी हार्ट बीट को देखता है, स्टेथोस्कोप, साउंड बोर्ड जो होते हैं आप रूम वगैरह में लगाते हो या कहीं पार्टी में, ठीक है। कर्व्ड सीलिंग रहती है सिनेमा हॉल की, आप अब नेक्स्ट टाइम जब मूवी देखने जाएं सब देखिएगा, ऐसे नहीं रहती है। कर्व्ड से क्या होता है, रिफ्लेक्शन साउंड का ना कंट्रोल किया जाता है, ठीक है। और ये ना सॉफ्ट जितना सरफेस रहेगा उतना रिफ्लेक्शन कम होता है। इसी वजह से जिस जहां पर जैसे किसी रूम में कर्टेन्स वगैरह लगे हों वो सॉफ्ट सरफेस रहती है, ठीक है, वो इतना रिफ्लेक्शन नहीं करते, अब्जॉर्ब कर लेते हैं, तो वहां पर आवाज आपको क्लियरली सुनाई देती है। कहीं पर हार्ड सरफेस हो वहां आवाज गूंजती है, ठीक है। आगे चलते हैं। अब इको क्या होता है? इको होता है कि रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड की आवाज का गूंजना। आपने एक बार बोला हेलो, उसके बाद फिर आती है हेलो हेलो हेलो, ये क्या होता है? इको होता है। किसकी वजह से होता है? जो साउंड का जो है ना रिफ्लेक्शन हो रहा है उसकी वजह से रिपीटेशन होता है, ठीक है। तो ये कितना गैप होना चाहिए, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, पॉइंट वन सेकेंड। वन सेकेंड का मतलब वन बाई टेन सेकेंड का गैप होना चाहिए जब भी आपको ये इको सुनाई देगा, ठीक है। और उसके बाद मिनिमम डिस्टेंस कितना होना चाहिए, ये मान लीजिए दीवार है, यहाँ आप खड़े हैं तो ये 17.2 मीटर, जिस ये वही है जैसे आई में था। आगे ना रेवरबिरेशन होता है, ठीक है। ये रेवरबिरेशन का एक कंसेप्ट क्या है कि जैसे आप किसी सिनेमा हॉल में गए हैं या किसी बिग हॉल में या ऑडिटोरियम में बैठे हैं, ठीक है, आवाज ना बार बार, एक बार इसने बोला, ठीक है, ये जो मैम है इन्होंने बोला, फिर ये साउंड रिफ्लेक्ट होके बार बार आती रहती है, ठीक है, इसे रेवरबरेशन बोला जाता है, ठीक है।
तो the prolongation of sound in a hall even though the source of sound is cut off, मतलब आवाज बंद भी हो गई पर फिर भी हो रहा है, तो इसे रिवर्बरेशन बोलते हैं, क्योंकि ये किसकी वजह से होता है, रिफ्लेक्शन की वजह से। तो अब कोई नया सिनेमा हॉल डिजाइन करना है या कोई ऑडिटोरियम डिजाइन करना है या बिग हॉल, कोई पार्टी हॉल डिजाइन करना है, तो वहां पे इसका ध्यान रखा जाता है कि ये रिवर्बरेशन ठीक रहे, ठीक है। आगे चलते हैं, अब इंसानों की बात कर लेते हैं कि हमें कौन सी आवाज सुनती है, कौन सी आवाज सुनती नहीं है, ठीक है। इंसान को ना 20 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी से लेकर 20,000 की फ्रीक्वेंसी के हर्ट्ज के बीच की आवाजें सुनती हैं, ठीक है। जिस आवाज की फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से कम है उसे हम बोलते हैं इंफ्रासोनिक, और जिसकी फ्रीक्वेंसी 20,000 हर्ट्ज से ज्यादा है उसे बोलते हैं अल्ट्रासोनिक, ठीक है। अल्ट्रासोनिक जो अल्ट्रासाउंड वगैरह में यूज होती है, ठीक है। कौन प्रोड्यूस करता है? कुत्ते प्रोड्यूस करते हैं, कुत्ते प्रोड्यूस करते हैं, इसीलिए ना ये खोजी अभियान में कुत्ते वगैरह, क्योंकि वो आवाज को डिटेक्ट कर लेते हैं, आपके चमगादड़ करते हैं, ठीक है। और जो आपके छोटे बच्चे होते हैं वो भी अल्ट्रासोनिक आवाज सुन सकते हैं। Infrasonic simple pendulum, simple pendulum क्या होता है? ये घड़ी का आपने देखा होगा, ठीक है। ये सिंपल पेंडुलम, अब आप इसको हिलाते रहें, एक बार इधर जाता है, एक बार इधर जाता है, इसकी आवाज को आप सुन नहीं पाते, क्यों? क्योंकि वो इंफ्रासोनिक रहती है। अर्थक्वेक में इंफ्रासोनिक हो गए, व्हेल मछली हो गई, एलिफेंट हो गई, गैंडा हो गया, ये सब, ठीक है। तो इंफ्रासोनिक, अल्ट्रासोनिक और ह्यूमन रेंज कितनी है? 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 तक, ये ऑडिबल रेंज है, ठीक है। आगे चलते हैं। अल्ट्रासाउंड हाई फ्रीक्वेंसी रहती है, तो ये दूर तक अंदर तक शरीर के चली जाती है, चाहे किडनी में स्टोन हो या बच्चा गर्भ में जो फीटस होता है वो पल रहा है, या कहीं ऑपरेशन करना है, कहीं कुछ डिटेक्ट करना है, ठीक है। इसी पे ना एक सोनार होता है, सोनार एक टेक्नोलॉजी है, एक इंस्ट्रूमेंट है, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। ये जैसे सबमरीन कोई जा रही हो या डेप्थ सी की है या फिश का जो है शोल जिसे बोलते हैं, ठीक है, उनको डिटेक्ट करना हो तो वो सोनार हो। सोनार में कौन सी साउंड वेव यूज होती है? अल्ट्रासाउंड। ये आपको याद रखना है, ठीक है। आगे चलते हैं। साउंड की characteristics, loudness, pitch and quality, इसको टिम्बर भी बोलते हैं। आगे चलते हैं और इनको एक एक को डिटेल में अब हम डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। लाउडनेस किस पे डिपेंड करता है? साउंड की एनर्जी और एम्पलीट्यूड को। इसमें मेजर किसी में किया जाता है? डेसिबल में। ज्यादा एम्पलीट्यूड ज्यादा लाउडनेस, छोटा एम्पलीट्यूड छोट कम लाउडनेस। आगे आता है पिच, ठीक है। पिच वही क्वालिटी है कि अगर सेम लाउडनेस की कोई आवाज हो फिर भी हम उन्हें डिफ्रेंशिएट कर पाते हैं। तो ये किस पे डिपेंड करता है? फ्रीक्वेंसी पे करता है, ठीक है। ज्यादा फ्रीक्वेंसी ज्यादा पिच, ठीक है, कम फ्रीक्वेंसी कम पिच, ठीक है। वाइब्रेशन अगर फास्ट है तो ऑब्वियस है कि फ्रीक्वेंसी हायर होगी, फ्रीक्वेंसी हायर होगी तो हायर पिच होगी, ठीक है। आगे चलते हैं। अब क्वालिटी क्या होती है? जैसे एक वायलिन बज रही है, एक फ्लूट बज रही है, कोई सितार बज रहा है, कोई गिटार बज रहा है, कोई जल तरंग बज रही है, ठीक है। पर आप उसको बता पाते हैं ये किसकी वजह से होता है, वो क्वालिटी ऑफ साउंड की इंस्ट्रूमेंट से जो प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है। तो ये किसमें हेल्प करता है? चाहे सेम पिच और सेम लाउडनेस की जो आवाज हो ना, उसको हम डिफ्रेंशिएट कर पाते हैं, ठीक है। तो ये किस पे डिपेंड करता है कि जो साउंड की वेव है वो कैसी है, जैसे ना किसी इंस्ट्रूमेंट में ऐसी निकल रही है, ठीक है, किसी में ऐसी निकल रही है, ठीक है, ये क्या हो गया आपका वेव फॉर्म का शेप हो गया। तो इस पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। नॉइस पॉल्यूशन मत करिए, वरना नॉइस पॉल्यूशन आपको पॉल्यूट कर देगा, ठीक है। तो ये एक मैसेज है, आज के लिए इतना ही। अगर मेरा लेक्चर आपको पसंद आया हो, मैं स्लो जरूर पढ़ाता हूँ, स्लो मैं इसलिए पढ़ाता हूँ कि मुझे आपको समझाना है, जल्दी जल्दी में सिलेबस कवर करवा के कोई फायदा नहीं है, और चीखने चिल्लाने से आवाज में दम नहीं आता, ठीक है। शांति जो होती है उसी से आवाज और आपका कम्युनिकेशन क्लियरली मैसेज आपका डिलीवर हो पाता है, ठीक है। तो इसलिए आप नॉइस पोल्यूशन मत कीजिए, आराम से पढ़िए, चीज़ों को समझिए। फिर भी अगर कुछ समझ में नहीं आता है तो कमेंट सेक्शन में अपनी क्वेरी को पोस्ट कीजिए या मेरे Whatsapp Number पर आप इसे पोस्ट कीजिए। आपने मुझे सुना उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.